C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा 2 की हिंदी की ध्वनि पुस्तक सारंगी।
पृष्ठ 122 आनंदमयी कविता, पाठ 26 शीर्षक, बादल। काले काले पानी वाले, आसमान में बादल आए, बोलो कैसे आकर छाए? हवा पकड़कर लाती सरसर, छाए जैसे काले कंबल, कितने सुंदर लगते बादल। पेड़ों जैसे, भेड़ों जैसे, लगते जैसे चलते घोड़े, बन जाते हाथी के जोड़े। नन्हे जलकण गए भाप बन, उसी भाप ने ठंडक पाई, बादल बरसे, बरसा आई। इस पृष्ठ पर एक चित्र दिखाया गया है, जिसमें वर्षा ऋतु का एक दृश्य दिखाया गया है। आसमान में घने काले बादल छाए हैं और उनसे झमाझम बारिश हो रही है। नीचे एक पत्थर पर बैठी एक लड़की प्रसन्न मुद्रा में बादल को देख रही है, जबकि एक लड़का बहते हुए पानी को हाथ लगाकर खुश हो रहा है। पृष्ठ 123 करते गड़गड़, आते चढ़ चढ़, बिजली बादल को चमकाए, अंधियारे में राह दिखाए, मोर मगन मन, झूम छनन छन, झूम झूम कर नाच दिखाए, खुश हो हो कर गाना गाए, बरसे बादल, कल कल छल छल, तैर चली कागज़ की नैया, पूंछ उठाकर भागी गैया। लेखक श्री प्रसाद, एकलव्य प्रकाशन। इस पृष्ठ पर एक चित्र दिखाया गया है, जिसमें वर्षा ऋतु के दृश्य को दर्शाया गया है। आसमान में घने काले बादल छाए हैं और उनसे बारिश हो रही है। इस बारिश का आनंद लेते हुए मोर अपने पंख फैलाकर नाच रहा है। सामने नदी में कागज़ की नाव तैर रही हैं और किनारे पर बारिश को देखकर अपनी पूंछ उठाकर गाय भाग रही है। आसमान में बिजली भी कड़क रही है। पृष्ठ 124।
बातचीत के लिए। एक, बारिश आने से पहले कैसा मौसम होता है? दो, बारिश कैसे होती है?
तीन, आपको बारिश के मौसम की सबसे अच्छी बात क्या लगती है? चार, क्या बारिश से कभी कोई परेशानी भी होती है? कविता के आधार पर उत्तर लिखिए। एक, बादल कैसे बरसते हैं? दो, मोर कैसे नाचते हैं? तीन, हवा कैसे चलती है? चित्रकारी और लेखन। जब आसमान में बादल हों, आसमान को ध्यान से देखिए। आपको कौन-कौन से आकार दिखाई देते हैं? इन बादलों के आकारों के चित्र अपनी कॉपी में बनाइए। आसमान और बादलों के बारे में कुछ वाक्य भी लिखिए। खोजें जानें। समाचार पत्र में मौसम की जानकारी अपने मित्रों के साथ मिलकर पढ़िए।
शिक्षण संकेत।
समाचार पत्र पढ़ने में बच्चों की सहायता कीजिए। यह गतिविधि नियमित रूप से करवाएँ।
पृष्ठ 125।
शब्दों का खेल। एक, बादल शब्द सुनने पर आपको बिजली, मोर आदि की तरह अन्य कौन से शब्द याद आते हैं? इन शब्दों को लिखिए और आपके शब्द बादल शब्द से कैसे जुड़ते हैं सभी को बताइए। यहाँ पर केंद्र में बादल लिखा है, जिसके आसपास गोल खाली स्थान बने हैं और उनमें से दो में लिखा है बिजली और मोर। बाकी के रिक्त स्थान आपको बादल शब्द के याद करने से कौन से शब्दों का स्मरण कराते हैं, उन शब्दों से भरिए। दो, मिलान कीजिए और नए शब्द बनाइए। यहाँ पर तीन तालिकाएँ दी गई हैं। बाएँ ओर की दो तालिकाओं में एक सारे शब्द को तोड़कर आधे-आधे भागों में लिखा गया है। उदाहरण के तौर पर मोर, पंख बना मोर पंख। इसी तरह आपको दोनों तालिकाओं में से सही शब्द चुनकर दाईं ओर दिए गए रिक्त स्थान भरने हैं। बाईं ओर के शब्द हैं मोर, रात, सूरज, नील, गुलाब, समाचार, सदा।
मध्य की तालिका के शब्द हैं मुखी, बहार, पंख, जामुन, पत्र, गाय, रानी। पृष्ठ की दाईं ओर मोर और गाय के चित्र भी बने हैं।
शिक्षण संकेत।
शब्दों को पढ़ने में और शब्द बनाने में बच्चों की सहायता कीजिए।
पृष्ठ 126।
तीन, कविता में देखकर सही शब्द चुनकर लिखिए। पहला, हवा रिक्त स्थान लाती सरसर। दूसरा, नन्हे जलकण गए रिक्त स्थान बन। तीसरा, रिक्त स्थान मगन मन, रिक्त स्थान छनन छन। चौथा, बरसे रिक्त स्थान कल कल रिक्त स्थान। पांचवा, तैर चली रिक्त स्थान की नैया, रिक्त स्थान उठाकर रिक्त स्थान गैया। चार, इन शब्दों को पढ़िए, बच्चों और वस्तुओं के नामों को अलग-अलग लिखिए। शब्द हैं टिल्लू, शक्कर, मुन्ना, गन्ना, लड्डू, मक्खन, मुन्नी, रघु, हल्दी, मुन्नू, भुट्टा, बस्ता, पप्पू। यहाँ पर दो तालिकाएँ दी गई हैं, जिनके शीर्षक हैं बच्चों के नाम और वस्तुओं के नाम। दिए गए शब्दों में से बच्चों के नाम और वस्तुओं के नामों को अलग-अलग करके सही तालिका के नीचे लिखिए।
शिक्षण संकेत।
आधे वर्णों की ध्वनियों को समझने में बच्चों की सहायता कीजिए।
पृष्ठ संख्या 127।
पांच, नीचे दिए गए चित्रों का मिलान सही शब्द से कीजिए। इस पृष्ठ में बाईं ओर जल, वृक्ष, मेघ और पृथ्वी के चित्र बने हुए हैं और दाईं ओर उनके नाम लिखे हुए हैं। आपको सही चित्रों को उनके नामों से मिलाना है। लेखन, चित्र देखिए और दिए गए शब्दों से रिक्त स्थानों को भरिए। शब्द हैं पानी, बादल, भाप, बूंदें, गर्मी। और वाक्य हैं। पहला, सूरज के प्रकाश से रिक्त स्थान बढ़ती है। दूसरा, गर्मी पानी को रिक्त स्थान बनाती है। तीसरा, भाप ऊपर जाकर रिक्त स्थान बनाती है।
क्या बनाती है वो लिखिए। चार, बादल नन्ही नन्ही रिक्त स्थान बरसाते हैं। पांचवा, नदी नालों में रिक्त स्थान भर जाता है। क्या भर जाता है वो रिक्त स्थान में लिखिए।
पृष्ठ 128 पहेली एक, काली भूरी नीली है, लाल गुलाबी पीली है, बरखा से यही बचाती है, धूप नहीं आ पाती है, रहती है सिर के ऊपर, फैली रहती है तनकर, सुंदर सी है, जानो तुम, अपने सिर पर तानो तुम। दो, ऊपर देखो उड़ा जा रहा, मुड़ा जा रहा अब ये, लेकिन वापस भी आएगा, मगर न जाने कब ये। आसमान में उड़ जाता है, डैने कितने भारी, क्या चिड़िया है? अरे नहीं, ये काफ़ी बड़ी सवारी। लेखक श्री प्रसाद। इस पृष्ठ पर दो चित्र बनाए गए हैं। पहला चित्र पहेली नंबर एक के दाईं ओर दिखाया गया है, जिसमें तीन छतरियाँ दिखाई गई हैं। दूसरा चित्र पहेली नंबर दो के बाईं ओर दिखाई गई है। ये एक वायुयान का चित्र है। खोजें, जानें। कक्षा में अपने शिक्षक की सहायता से समाचार पत्र में बारिश या आसमान या चाँद या तारे आदि से संबंधित कोई समाचार पढ़िए। पृष्ठ एक सौ उनतीस। चित्रकारी और लेखन। इस पृष्ठ पर जो चित्र दिखाया गया है, उसमें रंग भरिए और चित्र के आधार पर पाँच से छह वाक्य लिखिए।
इस पृष्ठ पर एक चित्र बना हुआ है जिसमें रंग नहीं भरे गए हैं। एक परिवार दिख रहा है जिसमें माता-पिता और उनकी एक बच्ची, एक बच्चा भी नजर आ रहा है। पीछे उनका घर बना हुआ है। बाईं ओर पौधे हैं जिन पर भंवरे मंडरा रहे हैं और ऊपर आसमान में तारे टिमटिमा रहे हैं। आपको इसमें रंग भरना है।
शिक्षण संकेत।
इस तरह की गतिविधियाँ बच्चों से नियमित रूप से करवाएँ।
पृष्ठ 130 सुने कहानी। फिर फुर्र।
कहानी सुनाने वाला कहानियाँ सुना सुना कर थक गया, पर सुनने वाले नहीं थके। उसे घेर कर बैठे बच्चों और बूढ़ों ने उससे और कहानी सुनाने का आग्रह किया तो उसने कहानी सुनाना शुरू किया। वह बोला, एक पेड़ पर बहुत सी चिड़ियाँ रहती थीं। इतना कहकर वो रुक गया। आदतन लोगों ने पूछा, फिर?
फिर?
इस पृष्ठ पर एक चित्र दिखाया गया है, जिसमें एक हरे भरे वृक्ष के नीचे एक व्यक्ति कहानी सुनाता हुआ नज़र आ रहा है। उसके सामने कुछ बच्चे और बड़े ध्यानपूर्वक बड़े मग्न भाव से उसकी कहानी सुन रहे हैं। ऊपर वृक्ष पर पक्षी अपने घोंसलों के पास बैठे हैं, वह नीचे भी देख रहे हैं। पृष्ठ 131 कहानी सुनाने वाले ने कहा, एक चिड़िया पेड़ से उड़ी, फुर्र।
फिर?
फिर एक चिड़िया पेड़ से उड़ी, फुर्र।
फिर?
फिर एक चिड़िया पेड़ से उड़ी, फुर्र।
फिर?
फुर्र। बहुत देर तक यही चलता रहा।
फिर?
फुर्र फुर्र फुर्र।
फिर? फिर?
इस सबसे लोग थक गए। अंततः एक बच्चे ने पूछा,
यह कब तक चलेगा?
कहानी सुनाने वाले ने कहा, जब तक सारी चिड़ियाँ उड़ नहीं जाती। साभार मराठी लोक कथा एनबीटी। इस पृष्ठ पर एक चित्र बनाया गया है, जिसमें कई चिड़िया उड़ती हुई नज़र आ रही हैं। नीचे नदी दिखाई गई है और नदी के उस पार कुछ घर दिखाए गए हैं, जबकि नदी के इस पार कहानी सुनने वाले एक व्यक्ति को दिखाया गया है। पृष्ठ 132।
रंग भरिए। दिए गए चित्र में मनचाहे रंग भरिए। इस चित्र में एक पिल्ला दिख रहा है जिसके मुँह से डोरियों से बंधे हुए गुब्बारे दिख रहे हैं। चित्र में रंग नहीं है। आपको अपने मनचाहे रंग इस चित्र में भरकर इसे खूबसूरत बनाना है।
सारंगी, वाचन स्वर बाबला कोचर और ममता मलकानी, तकनीकी निर्देशन बटी लैंगलिंगडो, ध्वन्यांकन मयंक कुमार, निर्माण सहायक तनु गुप्ता, निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.